बिसमिल्ला अर्मान रहीम, आज हम इस वीडियो में लेंस के बारे में पढ़ेंगे कि लेंस होते क्या हैं और उनकी टाइप्स के बारे में जिसे कि लेंस की कॉमनली दो टाइप्स होती हैं एक convex lens होता है और एक concave lens होता है तो आज हम इस वीडियो में detail में सीखेंगे कि convex और concave lens में क्या difference है और इन दोनो lenses को हम किन किन चीज़ों में use कर सकते हैं और इन में से अगर light pass होती है तो वो किस तरीके से pass होती है तो चलिए video को start करते हैं अब सवाल ये पेदा होता है कि lens कौन सा material है lens तो transparent material का एक टुकड़ा होता है transparent material वो होता है जिसमें से light pass हो सके जिसमें से हम एक तरफ से दूसरी तरफ चीज़ों को देख सकें तो इसलिए ये optical instruments में भी use होते हैं हमारी eyes में भी lenses होते हैं पर ये natural lenses होते हैं हम इन eyes में artificial lenses भी ल lenses काम करना छोड़ जाते हैं या उन्हों में कोई defect आ जाता है तो हम artificial lenses से उन defect को correct कर सकते हैं तो आज हम इस वीडियो में ये भी सिखेंगे कि उन defects को eyes के defects को lenses से correct कैसे किया जा सकता है सबसे पहले convex lens की बात करते हैं जो के converging lens है मतलब की light की beams को converge करता है convex lens कुछ इस तरीके से होता है कि वो edges से thin होता है और middle से thick होता है और इसमें एक optical center भी होता है हर एक lens में optical center होता है एक point होता है convex lens के आगे फिर types होती है जैसे कि double convex lens means एक ऐसा lens होता है जिसके दोनों तरफ से spherical material होता है जैसे कि वो spherical material edges से तो thin होता है पर middle से थिक होता है दोनों तरफ से एक plano convex lens होता है जो कि एक तरफ से तो plane होता है पर दूसरी तरफ से वो spherical होता है एक concave वो convex lens भी होता है मतलब कि एक तरफ से वो concave होता है दूसरी तरफ से convex होता है जिस तरफ से उसका जो middle है वो ठिक होता है वो convex होता है जिस तरफ से उसका middle thin होता है वो concave होता है Convex lens में से जब भी light की beams पास होती है जाहरी बात है light की beams से straight line में पास होगी जितनी भी beams पास होती है वो एक ही जगा पर जाकर focus होती है एक ही point पर जाकर focus होती है वहाँ पर उसका image बनता है अब बात करते हैं कि convex lens किन-किन चीज़ों में इस्तमाल होता है Convex lens optical instruments में इस्तमाल होता है जैसे कि telescope में भी convex lens इस्तमाल होता है क्योंकि convex lens से हम एक चीज़ पर focus कर सकते हैं जैसे कि for example इस sky में हमें किसी चीज़ पर focus करना है moon को इस focus कर लेते हैं तो हम अपनी telescope में convex lens लगाएंगे ताकि हम moon पे ही focus रख पाएं सारी जितनी भी lights हैं वो एक ही जगापर जाएं और convex lens में एक खासियत भी है कि वो किसी भी चीज़ को magnified कर सकता है बढ़ा करके दिखा सकता है microscopes में भी convex lens होता है किसी भी चीज़ को focus करने के लिए microscopic bodies को थोड़ा सा बढ़ा करवाने के लिए Canvax lens use होता है हमारी जो eye के lenses होते हैं वो convex lens होते हैं किसी भी चीज़ को सही तरीके से focus करने के लिए और उनको थोड़ा सा magnified करने के लिए camera के lenses जो होती हैं उन्वें भी convex lens इस्तमाल होता है magnifying glasses जो होते हैं उनNG में भी convex lens इस्तमाल होता है कि एक ही जगा पर वो light की beams फोकस हो जाएं और उनसे जो जितनी भी चीज़ें हम उस magnifying glass से देख रहे हैं वो थोड़ी सी बड़ी नज़र आएं, थोड़ी सी clear नज़र आएं हमें आई में एक defect होता है hyperprya और farsighted, उसको भी हम convex lens से दूर कर सकते हैं जैसे कि हमारी eye है और उस पे जब रोशनी पड़ती है, रोशनी की beams उस eye पे जब आती हैं हमारे lens से जब टकरा के जाती हैं तो वो retina के बाहर focus हो जाती हैं या कई और चली जाती हैं, मतलब कि हम दूर वाली चीज़ें तो सही से देख सकते हैं पर पास वाली चीज़ें देखने में हमें थोड़ी सी मुश्किल हो सकती हैं तो हम इस defect को दूर करने के लिए convex lens लगाएंगे जैसे कि यह हमारी eye वो ही हमारी रोशनी है, तो अब हम eye जो lens है, उसके पास ही एक convex lens रखतेंगे तो जैसे ही वो light आएंगी, पहले convex lens से वो पार होंगी, तो जब वो convex lens पे आएंगी, तो convex lens का तो एक आपको पता ही है, काम है, वो एक जगा पर focus करता है, light की beam को, तो वो focus करतेगा light की beam को एक जगा पर, rectina पर, तो हमारा यह defect दूर हो जाएगा अब बात करते हैं, concave lens की, कि concave lens diverging lens होता है, light की beams को diverge कर देता है, concave lens कुछ इस तरीके से होता है, कि वो edges से थिक होता है, और middle से थिन होता है, जैसे कि हर एक lens में एक optical center तो होता ही है concave lens, concave lens के भी आगे types होते हैं, जैसे कि double concave lens होता है, मतलब कि दोनों तरफ concave दोनों तरफ आप देखेंगे तो उसके middle जो है, वो थिन हो, एक convex o concave lens होता है, मतलब कि एक तरफ वो convex होता है, और दूसरी तरफ वो concave होता है जिस तरफ उसका middle थिक होता है, वो convex होता है, जिस तरफ उसका middle थिन होता है, वो concave होता है एक plano concave lens भी होता है, मतलब कि एक तरफ वो plane होता है और दूसरे तरफ उसका middle थिन होता है means कि spherical होता है, जैसे कि हमारे पास एक concave lens है Concave lens से जब भी light पास होती है Light तो हमेशा straight line में पास होती है तो जब वो concave lens में आती है तो वो diverge हो जाती है वो fail जाती है Means कि concave lens का काम ही light की beams को फहला देना है अब बात करते हैं कि concave lens के uses क्या है Concave lens, pinaculars में भी use होता है दूर beams में use होता है हम एक जगा से दूसरी जगा पर बहुत सारी चीज़ें एक साथ देखना चाह रहे हूं लाइट की बीम्स को फैलाना चाह रहे हूं तो हम Concavalence यूज़ करेंगे और टेलिसकॉप में भी यूज़ होता है जब हम एक ही साथ पूरे स्काय में बहुत सारी चीज़ों को फोकस कर रहे हूं एक पटिकुलर चीज़ को फोकस ना कर रहे हूं तो उस टेलिसकॉप में भी Concavalence यूज़ होता है और हमारे जो आई ग्लासिस होते हैं उनमें भी Concavalence यूज़ होता है और टार्च जो होती है फ्लेश लाइट्स होती है उनमें Concavalence होता है ताके हम उस टार्च को जब जलाएं तो पूरा रूम है या पूरा जो सराउंडिंग है वो रोशन हो जाए क्योंकि Concavalence तो लाइट की बीम को फैला देता है हमारी आई में एक डिफैक्ट होता है मियोपिया और नियर साइडेड मतलब कि उसमें क्या होता है कि जो हमारी आईज होती है जब भी उन पर रोशनी पढ़ती है रोशनी की कोई बीम पढ़ती है तो वो बीम रेटीना तक पहुँच नहीं पाती तो उससे क्या होता है कि हम पास वाली चीज़े तो सही से देख सकते हैं तो दूर वाली चीज़े हमें सही से नजर नहीं आती तो उसके लिए हम कॉनकेव लेंस यूज करते हैं क्योंकि कॉनकेव लेंस से जो हमारी लाइट की बीम होती है वो फेल जाते हैं, मतलब दूर तक चली जाती हैं. तो इसी तरीके से हम देखते है कि size क्या होता है. जैसे हमारी जाइए रोशनीी की बीम साने से पहले हमने उन प़र сे पहले नपर कॉर्का डिया. तो जैसे ही वो रोशनीी की बीम साइए तो पहले concave lens है वो तो दूर कर देटा है beams को. जो light की beam साती है लोट दूर कर देता है पर ये beams focus क्यों हो रहे हैं? Focus इसलिये हो रहे है कि यह concave lens है उसके साथ हमारी eye का lens भी लगा हुआ है और वो जो eye का lens है वो convex है. जो के light की beams को एक तरफ फोकस कर सकता है, तो इसलिए यह जो डिफेक्ट है वो Concave Lens से सही हो जाता है, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक को शेयर जरूर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल फलक लाइनिंग टूब को, और अगर आप चाहें तो Instagram पे और Facebook पेच पे भी फॉलो कर सकते हैं, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी